मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे तो देखिए इस टुरिलर्स में हमने लास्ट टाम यह एक्जाम्पल किया था हम मैं थर्ड ओबर लोडिंग का है हम एक और एक्जाम्पल करेंगे ठीक है जिने आए है लेज़े टिक करते हैं कि क्या और यह अधिक्त करते हैं कि वह जो आपका बगारा था न इसको है यह मने बताया था ना इसको मैं विक्या करता हूं कर दो कर दो को सब्सक्राइब ठीक है अब देपो प्रोजेक्ट में रहा नहीं दिखाएगा आपको यहां प्रोजेक्ट में जो एर्रा रहा था इसको यह मैंने किया ठीक है तो इस तरह से हम भग भी अभी देखें में मुदे पर हम आते हैं राइट क्लिक किया है ना नीम किया क्लास का नाम हमने ग्यांग पर ठीक लिया ठीक है और यह पैकेज का नेम होता अल्रीड बाइटिफर्ट ले रहा और हमने में में अध्यम ने नहीं कर सकता है ठीक है कंट्रोल डी अभी क्या करता है हम एक नया मेथर्ड बनाते हैं जो ग्याम पर लेते हैं फ्लोट अभी देखें आइड फ्लोट अउनगा लेते हैं ग्याम देखें ये देखें आइ आइड अuestas देखें। अब यहां पर इंट और फ्लोट में क्या होगा फ्लोट होगा यह हमने मैथड बना दिया अभी दूसरा मैटसर लेते हैं एड शेम नाम से एड शेड़ यह बना चीक अधियो यह बना आद अभी यह वाद यह हैं एल यह बना आद एल दिया आद एल एल आद एल आद अभी क्यों आ रहा है रहा है क्योंकि इसमें क्या होगा फ्लोट होगा ठीक है रेटर्न टाइप रेटर्न टाइप रेटर्न एपुलस सी कि फ्लोट है रेटर्न र्क रेटर्न कुल है को भा ज ठीक है, हम class के नेम से object मनाएंगे आप़ एक्स एक्स डॉट इसे हमने कर दिया 30 अब देखें यहां पर लाइन पर एरर आ रहा है अब देखें यह क्या हो रहा है कि आपको यह compiler कंफ्यूज हो रहा है आपने फ्लॉट और लोट एर इंट बी लिया यहां पर इंट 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 सी लिया और फ्लॉट लिया अब इसमें क्या हो रहा है बैकेंड में बताया था अलड़ी एक्स में हो रहा है यहां पर क्या रहा है कंफ्यूज कर रहा है कि मैं इसको भी कॉल करऊं इसको कॉल करूं कि आपने जो इसका एक है container जो लिया वह वा है प्लॉट है अना तो मैंने चेख करता है पहले तो number of parameters तो ठीक है जी, number of parameters क्या है दोनों में तो सेम है, इसमें भी दो है, ठीक है, यहाँ तो सही है, दूसरा क्या चेख करेगा आपना, दूसरा चेख करेगा यहाँ पे, data type of the parameters, अब यहाँ पे दिक्कत अगेट है data type of parameter दोनों में same हो रहा है हाना यहां पे दोनों में same हो रहा है यहां पर hey capit eight float है पहले float है तीसरा दूसर तो यहीं पर error आ घए तो यह क्या है run time error है आना compiler confuse हो रहा है हम उसको समझ में नहीं हा रहे है कि की किसको मैं इसको मैं इसको तो यह इसको दो इसलिए दोनों में से किसी को दोनों ही जगह पे वह एलर आ रहा है कि ठीक है कि अब भी दिखिए यहां पर जो एड करने जा रहा है है तो इसे में किसको देखा हो वह उन्ट्रोल हो रहा है तो ठीक है इसी लिए यहां पर इस तरह से हम देख सकते हैं यहां पर लिजाओं तो यहां पर बता रहा है यह यहां पर यहां प्लोट है फिर यह ओडर भी चेक कर रहा है थो यह एग जांपल काफी इंपटेंट है और इंटर्व्वीव परक्रश कर से अग्ट कि वाचिंग मैं वीडियो